हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ये mumbai street food टेस्टी चटाकेदार Chinese bhel की रेसिपी, जो कि बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए हम ये Chinese bhel की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये नूडल्स लिया है, आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं। मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया और इसके साथ ये एक मसाला भी दिया हुआ था, जिसका हमें कोई काम नहीं है। हम इस मसाले को अलग कर लेंगे और हम इस नूडल्स को अब हम बॉईल करेंगे। तो यहाँ मैंने पानी गर्म ऑलरेडी कर लिया है। तो इसमें मैं थोड़ा सा तेल डाल दूँगी ताकि हमारे नूडल्स जब बॉईल हो तो वो एक दूसरे से चिपके नहीं। अब इसमें मैं नूडल्स को डाल दूँगी। मैंने इसमें नूडल्स को तोड़ कर डाला है, आप चाहे तो पूरा लंबा रख सकते हैं। तो ये देखिए हमारा नूडल्स बॉईल हो चुका है। हमें अपने नूडल्स को पूरा बॉईल नहीं करना है, बस सेवेंटी टू एटी परसेंट जब हमारा नूडल्स बॉईल हो जाएगा तब हम इसे निकाल लेंगे और इसे छान लेंगे। अब ये नूडल्स को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे हम पूरे प्लेट में अच्छी तरीके से फैला देंगे। अगर आपके नूडल्स ज़्यादा है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके दो दो प्लेट में उसे ऐसे करके फैला दें और इसे अब हम सूखने देंगे जब तक हमारे नूडल्स का पानी अच्छे से सूख ना जाए। तो मैंने यहाँ पर लिया है ये पत्ता गोभी कैबेज। अब मैंने इसे इतने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। ये देखिए हमारे नूडल्स सूख गए हैं। हमारे नूडल्स में से पूरा पानी नहीं निकला है, इसमें कुछ-कुछ जगह पानी है। अब हम इसे पूरा तो नहीं सुखा सकते हैं, तो अब जब ये थोड़े से सूख जाए तो हम इसे तेल में डीप फ्राई कर लेंगे। तेल में आप इसे ज़रा ध्यान से डालिएगा। तेल में डालते ही ये थोड़ा सा ऐसे अचानक से बहुत सारे बुलबुले छोड़ेगा, क्योंकि इसमें थोड़ा पानी रह गया है। तो अब पूरा पानी सुखा पाना तो हम नहीं कर सकते, इसलिए जब ये सेवेंटी टू एटी परसेंट तक इसका पानी सूख जाएगा तब हम इसे ऐसे डीप फ्राई कर लेंगे और ऐसे हम इसे पलटते रहेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा सा ब्राउन कलर नहीं हो जाता। ये देखिए हमारे नूडल्स का कलर थोड़ा-थोड़ा चेंज होने लगा है। इन्हें हम निकाल लेंगे।
मैंने ये फिर से डाला। देखिए अब बहुत, ये तुरंत ही बहुत सारे ऐसे बुलबुले छोड़ेगा तो आप थोड़ा ये काम संभल कर करें। कुछ देर बाद ये ये बुलबुले अपने आप शांत हो जाते हैं। ये देखिए, ये एकदम केक की तरह ये नूडल्स ऐसे हो गया है। तो इससे कोई बात नहीं, हम इसे बाद में वैसे भी तोड़ने ही वाले हैं। इसे हम ऐसे निकाल लेंगे। जब ये ठंडे हो जाएँगे तब हम एक बाउल लेंगे और उसे इन सारे नूडल्स को हम इस बाउल में डाल देंगे। इसको हम ऐसे थोड़ा सा दबाएँगे। ये देखिए एकदम कुरकुरे से ये फ्राई हुए हैं। इन्हें हम ऐसे दबाकर इसे थोड़ा सा तोड़ लेंगे। अब हमने जो पत्ता गोभी काट के रखा था, Chinese bhel में हमारे पत्ता गोभी एक मेन चीज़ है, तो इसे आप ज़रूर डालें। आप चाहे तो कटे हुए प्याज भी डाल सकते हैं। जितना मैंने ये नूडल्स लिया है, मैंने उतना ही यहाँ पे ये पत्ता गोभी भी लिया है। अब हम इन दोनों को मिला लेंगे। अब हम इसमें Chinese bhel का मेन इंग्रेडिएंट डाल देते हैं, ये शेज़वान चटनी। ये चटनी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा चटनी डालें, अगर आपको कम तीखा पसंद है तो आप कम चटनी डालें। अब ये चटनी डालने के बाद हम इसे इसमें भी मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरीके से हमें मिलाना है ताकि ये जो चटनी का फ्लेवर है ये पूरे Chinese bhel में एक तरीके से आए। तो बस इतना ही आसान था हमारा Chinese bhel बनने का रेसिपी। नूडल्स, पत्ता गोभी और शेज़वान चटनी, हमने इन्हीं चीज़ों से घर बैठे बैठे Chinese bhel बना लिया, जो कि बहुत टेस्टी और बहुत ही चटाकेदार है। तो हमारा ये शेज़वान चटनी से बनाया हुआ Chinese bhel तैयार है। इसे अब हम एक बाउल में सर्व कर लेंगे। तो इस लॉकडाउन में घर बैठे बैठे आप इंजॉय करिए ये Chinese bhel. और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।